नमस्कार मैं हूँ असोग बर्मा आप देख रहें टीवी 20 नीज अब शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला थे खबर आजम गड़ से हैं जहां भाजपा नेता रमकांत मिश्र स्रम प्रकूष शेत्री स्वयूजक ने कहा के समाज के हर वर्ग को रहात देने वाला बजट बना रहे हैं बरिश्ट भाजपा नेता रमकांत मेंसर ने कहा कि बजट में हर वर्ग और शेत्र का विकास शेत्र को प्रात्रमिक्दा दी गई है सपाबसपा और कांग्रेस के नेताओं के जन्विरोदी बजट वाले बयान पर नोंने कहा कि बजट विक्सित भारत की मजबूत नीव रखा है युवां को अश्रीमित रोजगार के अवसर मिले हैं किसानों को लाबकारी मुल्य मिर रहा है मद्यवर्गी परिवाय के प्रगती का रास्ता अग्रिसर हुआ है यह बजट पेश करने वाले देश के यह सब्सक्राइब स्वागत करता हूँ उन्होंने पूरे देश को मोदी जी का जो सपना 2047 में विक्सित भारत दुनिया की रहनुमाई करेगा यह बजट उसके लिए एक मजबूत नीव है पहली बार उतर प्रदेश में किसानों को निसुल को बिचली मिल रही है जो मैस्पी की चर्चा लंबे स समय से लोग किसानों के हित में करते थे आज उनके लागत मुल से 50 परसादी को देने के लिए बजट में प्रावधान क्या कुछ का है उन्होंने मेडिया से बात करते हुए आप से आज का बजट है जिसमें टेक्स पे कुछ रात मिली है आम नागरिक को भी रात मिली है आम जुआओं को असीमित रुजवार के आउसर मिलने हैं किसान को लाभकारे मुलने मिलने हैं मध्यवर्गी परिवार के प्रगत का रास्ता अग्रसर हुआ है यह बजट पेस करने वाले देश के एसेस्चू प्रधार मंत्री जी की टीम केंद्री बित्न मंत्री स्रीमती सीता रमड जी का मैं उनकी पूरी टीम का स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ जिनों में देश को जो मोदी जी का सपना है जो विजन है दोजार सैतालिस में भिक्सित भारत दुनिया की रहनुमाई करेगा उसकी यह आज का बजट मजबूत नहीं होगी पहली बार उत्तर प्रदेश में किसानों को नहसुन के विजली जिस MST की चर्चा लंबे समय से किसानों के हित्ने लोग करते थे आज उनकी लागत से 50% जादे मूल्य पर लावकारी मूल्य देने के लिए इस बजट में प्राविधान है मुझे तरस आता है कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी इस बजट की मुखालफत कर रहे हैं पहली बार समाज के हरवर्ग को यह रहात देने वाला बजट है महगाई को नियंत्रिक करने वाला बजट है विकास के रास्ते पर देश को ले जाने वाला बजट है महिलाएं खुस है नौजवान खुस है बेरुजगार खुस है विद्यार्थी प्रसंद है देश का हर नागरिक मोदी जी के विजन से सीता रवण जी के बजट से आज अपने को अलादित और प्रसंद का पुर्वक जीवन जीने का जो सपना देखाता हुआ शाकार होता देखरा